हेलो दोस्तों, कैसे हैं दोस्तों? मेरा नाम है नूरुल अंसारी और आप देख रहे हैं मैकेनिक यूट्यूब चैनल। दोस्तों जैसे देख सकते हैं ये इस मशीन का नाल सेटल है और हमको इस नाल को सबसे पहले अच्छे से साफ़ करना है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यह नाल और इसका सेटल ख़राब हो चुका है। तो अभी हम इसको पहले इस सेटल को लगाते हैं और आपको दिखाते हैं कि कैसे पता चलेगा कि ये ख़राब हो गया। तो यहाँ पे देखिए इसमें बहुत ज़्यादा ये पले है, इसमें बहुत ज़्यादा पले है। इस तरह से आपको हिलाना है, चेक करना है कि ये सही है कि ख़राब है। तो ये कट कट गया है दोस्तों, यहाँ आप देख सकते हैं ये बहुत ज़्यादा ये पले बता रहा है। तो हमको क्या करना है, इसमें न्यू सेटल लगाना है। तो ये जो पत्ती है, पत्ती को खोलेंगे, खोल के इसको बिल्कुल अच्छे से साफ़ करेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं यह है आपका पत्ती और इसमें कचरा लगा हुआ है, इसमें गर्दा है, कचरा है, इसमें डस्ट है। इसको बिल्कुल अच्छे से आपको साफ़ करना होगा। और दोस्तों ये जो सेटल है ये ख़राब हो चुकी है, बिल्कुल ख़राब हो गया। और ये ख़राब होने से आपका प्रॉब्लम ये होता है, मशीन आवाज़ करती है, सुई सुई तोड़ती है और सिलाई ख़राब देती है, टाका देती है, छोड़ छोड़ के चलती है, टैब मारती है, नीचे की कभी सिलाई ख़राब देती है, कभी ऊपर की सिलाई ख़राब देती है। ये सेटल ख़राब होने से इतना सारा प्रॉब्लम होती है आपकी मशीन में और ये ख़राब होने से आवाज़ भी करती है। तो हमको इसमें ये न्यू सेटल लगाना है। तो सबसे पहले इसको हम बिल्कुल अच्छे से साफ़ करेंगे। और जिस तरह से ये जो आपका सेटल है इसमें पले बता रहा है और यहाँ पे बिल्कुल ये ढीली हो गई है चल चल के, और इसमें बिल्कुल थोड़ा थो, थोड़ा बहुत पले बताना चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा पले बता रहा है। इसकी वजह से इतना सारा प्रॉब्लम होता है आपकी मशीनों में। तो हमको क्या करना है, इसको बिल्कुल अच्छे से साफ़ करना है, थोड़ा सा भी इसमें डस्ट नहीं होना चाहिए। तो जिस तरह से स्क्रू ड्राइवर से इसको हम साफ़ कर रहे हैं, ये जो आपका पिन लगा हुआ है इसके किनारे किनारे लगा होता है। अगर आप इसको अच्छे से साफ़ नहीं करेंगे, रिंग को लगाएंगे, पत्ती को पेच कस देंगे, उसके बाद न्यू सेटल को लगाएंगे, वो भी ढीली बताएगी। तो यहाँ पे आप लोग देखिए इसको हम कैसे लगाते हैं, कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले ये जो आपका इसमें डस्ट है इसको अच्छे से हम साफ़ करेंगे, कपड़े से इसको पोंछेंगे बिल्कुल अच्छे से। बहुत सारे लोग ऊपर से ही पोंछ देते हैं, साफ़ कर लेते हैं, उनको लगता है कि ये हो गया है, सही है। अब देखिए ये जो आपका रिंग है पुराना वाला, इसमें हम इसको देखते हैं कि ये रिंग ये रिंग भी आपका सही है कि नहीं है। तो इस रिंग को, पुराने वाले रिंग को ही हम इसको कस देंगे, लगाएंगे। उसके बाद देखते हैं सेटल इसमें पल्ले बताता है कि नहीं पल्ले बताता है। अगर ये पल्ले बताएगा सेटल तो इसमें हम न्यू न्यू दूसरा रिंग लगाएंगे। तो यहाँ देखिए यह है मेरे पास न्यू सेटल। इसको हम चेक करते हैं कि ये ढीली है कि टाइट है। तो यहाँ देखिए एक साइड ये टाइट है और एक साइड यहाँ पे ये ढीली बता रही है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये किस तरह से ये ये पल्ले बता रहा है। इसमें ये ढीला है, ये हिल रहा है, ये नाल के अंदर से हिल रहा है। तो ये जो आपका रिंग है ये रिंग कट जाता है, इसके वजह से ये आपका प्ले न्यू सेट लगाने के बाद भी ये बताता है। तो इसमें हम लगाएंगे नया रिंग, इसका नाम है रिंग, और इसको हम लगाएंगे। और ये जो आपका ये जो ग्रुपिंग है ये कट जाता है चलते चलते।
तो इसको हमको लगाना होता है। तो यहाँ देखिए आपका नया वाला रिंग, इसको हम लगा देते हैं। और इसमें देखना होता है ये इसमें प्ले होना चाहिए, बिल्कुल ये अच्छे से बैठना चाहिए। तो अच्छे से नहीं बैठेगा तो आपका नया सेटल वाला भी इसमें ढीला बताएगा। तो इसको हम पत्ती से, ये जो ऊपर वाला पत्ती है इसको अच्छे से टाइट कर लेंगे, कस देंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो नया वाला सेटल है एल डी एच कंपनी बहुत अच्छी आती है, इसको आपको लगा लेना है। और यहाँ देखिए इसको लगाते ही ये जो आपका सेटल है इसमें टाइट बताने लगा, थोड़ा सा भी प्ले नहीं बता रहे हैं। आप देखिए इसको हम हिला रहे हैं, ये प्ले नहीं बता रहा है। इसको इसी तरह से चारों तरफ ये देखना, ये प्ले तो नहीं है, तो ये प्ले नहीं है भाई, ये टाइट है इसमें और हमको टाइट ही चाहिए। अगर अगर इसमें प्ले रहेगा तो कोई मतलब नहीं होगा आपकी मशीन में न्यू सेटल लगाने से। यह है मसाला ब्रासो और ये बहुत काम का है। इसको लगाने से ये जो आपका जो जाम रहेगा, ये सेटल इसमें लगा के इसको ग्रीन करना होता है तभी ये फ्री होगा, ऐसे फ्री नहीं होगा। तो हर एक चीज़ का तरीका होता है, अगर आप तरीके से सही से करेंगे तो आपका मशीन जो भी प्रॉब्लम रहेगा, जो भी समस्या रहेगा, बनाएंगे सही हो जाएगी। तो देखिए इस तरह से आपको ब्रासो लगा लेना है, सेटल को नाल में लगा देना है। इस तरह से फाइल चाहिए, फाइल से इसको हम रवा कर लेते हैं। आप देखिए जैसे जिस तरह से हम रवा कर रहे हैं, ग्रीन कर रहे हैं, इस तरह से आपको भी करना पड़ेगा। फाइल से कभी-कभी क्या होता है कि हाथ में चोट लग जाता है, हम लोगों को प्रैक्टिस हो गया है तो इसलिए हम इतना स्पीड से कर ले रहे हैं, लेकिन आप लोग इतने स्पीड से नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ आप देखिए इसको हम कर रहे हैं और इसको बिल्कुल चारों तरफ से घुमा घुमा करना है। और ये अभी भी ये बहुत ज़्यादा ये टाइट है, इसमें हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसके बाद हाथ से चेक करेंगे ये हुआ है कि नहीं हुआ है। तो यहाँ देखिए ये एक साइड हुआ है, तो जिस साइड ये हो गया है फिर उस साइड आपको नहीं ग्रीन करना है, और उस साइड भी ग्रीन करेंगे तो ये जो सेटल है ढीली हो जाएगी। तो यहाँ देखिए एक साइड ये, इस साइड ये बहुत ज़्यादा टाइट है। यहाँ देखिए अब हम इसमें क्या करते हैं, इसमें एमरी लगाते हैं। यहाँ पे ये जो आपका एमरी है वो ब्रासों से अगर सही नहीं होता है, अगर आप अगर आप उसको ग्रीन करते हैं नहीं होता है रवा, तो आपको इसमें एमरी थोड़ा सा एमरी लगा देना है। इसके बाद एमरी लगाने के बाद इसको रवा करना है, क्योंकि हल्की नहीं होती है भाई ये सेटल जो लगाने के बाद जाम चलती है, ब्रासो लगाने के बाद नहीं होता है, हल्का फुल्का जाम होता है वो फ्री हो जाता है, लेकिन ज़्यादा जाम हो तो ये आपका बिल्कुल ये भी सही नहीं होता है। तो यहाँ देखिए ये निकल गया, थोड़ा सा इसमें एमरी हम और लगाएंगे। यहाँ देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा माच के इसको निकाल के, क्योंकि जाम ज़्यादा है, हमने नया वाला रिंग लगाया है इसलिए ये जाम है। तो यहाँ हम देखिए फाइल से मारने में अब थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा है, तो अभी हम क्या करते हैं, इसमें आपका एक नाल मारने वाला एक आता है स्क्रू ड्राइवर, हमने जो फाइल से ही बनवाया है अलग से, अभी दिखाते हैं, उससे हम इसको सही करेंगे, उससे हम ग्रीन करेंगे तो ये अच्छे से होगा। यहाँ हम देखिए यह आपका स्क्रू ड्राइवर के तरह ही हमने इसको बनवाया हुआ है और इसे हम रवा करते हैं। और एक यहाँ आप देख सकते हैं एक साइड ही हम इसको रवा करें। आप लोग सोचते होंगे भाई ये एक साइड ही क्यों तुम रवा कर रहे हो, चारों तरफ रवा करो। तो देखिए भाई जिस जिस साइड ये जाम रहेगा उस साइड ही हमको रवा करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए इसको हम रवा कर रहे हैं स्पीड से, हाथ बचा के। कभी-कभी क्या होता है सेटल अचानक से निकल जाता है और हाथ में ये चोट लग सकता है, तो ये आपको ध्यान से करना है। तो यहाँ देखिए यह आपका रेती का ही हमने बनवाया हुआ है नाल मांजने के लिए। केवल ये जो रिंग है, ये जो नाल है और ये सेटल है, इसको बनवाने के लिए स्पेशली उसको हमने लगाया है। फाइल को ही बनवाया है हमने उसको तो उस तरह से केवल ग्रीन करने के लिए। तो ये तो आपका हो गया। इसको हम सफाई करेंगे बिल्कुल अच्छे से। सफाई करने में दो तीन मिनट चार मिनट लगाइए, लेकिन अच्छे से साफ़ करिए। अगर आप अच्छे से साफ़ नहीं करते हैं और ऐसे ही लगा देते हैं, मतलब उसमें थोड़ा सा भी अगर एमरी बरासो रहता है तो आपकी मशीन, ये जो आपका सेटल मशीन में जो साल भर चलना हो, होगा, छः महीने डेढ़ साल चलना होगा, वो दो महीने में ही ख़राब हो जाएगा। तो ये बात को आपको ध्यान में रखना है, इसको सफाई बिल्कुल अच्छे से करना है। रिंग को हमने साफ़ करके रख दिया, नाल को साफ़ करते हैं जिस तरह से हम साफ़ करें सेम इसी तरह से यहाँ देखिए ऐसे कपड़े चेंज कर करके यहाँ देखिए इस तरह से एमरी उधर मसाला लग गया, इसको चेंज करिए, फिर से दूसरे साइड से ऐसे पकड़ के इसको साफ़ करना है। यहाँ देखिए इसको फिर चेंज करेंगे, फिर से ऐसे साफ़ करेंगे, फिर से चेंज करेंगे, फिर से ऐसे साफ़ करेंगे। ऐसे अगर आप एक ही साइड से साफ़ करेंगे तो साफ़ तो होगा, लेकिन उसमें एमरी बरासो बच जाएगा। इसलिए कपड़े को चेंज कर कर के इसको बिल्कुल अच्छे से साफ़ कर लेना है। तो यहाँ देखिए देख सकते हैं भाई हमने इसको साफ़ कर लिया। इसके बाद ये जो आपका रिंग है, रिंग को लगा दीजिए। ये जो पत्ती है, पत्ती को भी लगा के टाइट कर दीजिए। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमने इसको टाइट कर दिया। बहुत सारे लोग गलती करते हैं, ये जो रिंग उल्टा कस देते हैं, आपको उल्टा नहीं कसना है। हमने कसने के बाद ये जो सेटल लगा दिया। अब इसके बाद ये आपका बिल्कुल फ्री हो गया। इसमें हम मशीन का आयल छोड़ देते हैं। यहाँ पे दो या तीन बूंद इसमें मशीन का आयल छोड़ना है और इसको हाथ से ऐसे रवा कर देना है, ग्रीन कर देना है। अब यहाँ देखिए ये आपका फ्री हो गया। और इसमें देखिए पले भी अब नहीं बता रहा है।
यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यही सेटल है और यही नाल है, लेकिन रिंग पुराना वाला था तो प्ले बता रहा था, लेकिन हमने जैसे नहीं लगाया टाइट हो गया बिल्कुल। फिर इसमें अब थोड़ा सा भी प्ले नहीं बता रहा है। जब ये प्ले नहीं बता रहा है, सही है, तो आपकी मशीन टाका देना, सिलाई ख़राब देना, आवाज़ करना, सुई तोड़ना, कभी नीचे की सिलाई ख़राब देना, कभी ऊपर की सिलाई ख़राब देना, नीचे से लच्छा मार देना, टैप देना, छोड़ छोड़ के चलना, ये सारा प्रॉब्लम आपकी मशीन से सही हो जाएगी केवल ये सेटल लगाने से। सेटल न्यू लगाने के बाद भी प्ले बताता है तो आप समझिए कोई मतलब नहीं है सेटल लगाने का। तो आपको ये भी चेक करना है कि ये जो रिंग जो हमने चेंज किया हुआ है इसको भी आपको लगाना पड़ेगा कि नहीं। तो अगर अगर प्ले बताता है, ढीली बताता है, तो आपको नया वाला रिंग लगा देना है। यहाँ देखिए इसमें थोड़ा सा भी प्ले नहीं बता रहा है, इसको हम ये जो सेटल है इसको हम हिला रहे हैं, इसमें देख रहे हैं कि ये प्ले बता रहा है कि नहीं। पहले जिस तरह से बहुत ज़्यादा प्ले बता रहा था वही हम चेक कर रहे हैं। अगर ये प्ले बताता है तो फिर हम इसको क्या करेंगे, ये चीज़ हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। इसको हम कैसे बनाते हैं। जैसे हमने नाल भी, जैसे हमने इस नाल में रिंग भी लगा लिया, सेटल भी लगा लिया, उसके बाद भी ढीली है तो कैसे बनाएंगे। अगर इसमें तो नहीं आया, इसमें तो बिल्कुल परफेक्ट है, सही है, नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे। तो ये आपका कंप्लीट हो गया दोस्तों।
वो कैसे।
और देखिए अब आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है और जो लोग नए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए सिलाई मशीन से रिलेटेड हर एक वीडियो देखने के लिए, सीखने के लिए। ठीक दोस्तों।